श्री राम मंदिर के गर्ब ग्रिव के आसन पर राम लला की मूर्ती को विराजमान कर दिया गया है राम लला की मूर्ती की पहली तस्वीर सामने आई है भगवान श्री राम की जन्भूमी पर बने राम मंदिर में राम लला के अचल विग्रह को गुरुवार को गर्वग्रिह में प्रवेश कराया गया राम लला की 51 इंच की मूर्थी के मुख और हाथों को पीले रंग के वस्तर से ढखा गया है भगवान श्री राम के पांच वर्ष के बालक स्वरूप राम लला की प्रतिमा की लंबाई 51 इंच है जबकि आधार सहित प्रतिमा की उचाई 7 फीट 10 इंच है राम भक्तों को अब 22 जन्वरी का इंतजार है और इसी दिन गर्भ ग्रह में राम लला की प्राण प्रतिष्ठा होगी और इस खबर पर अयोध्या से हमारे साथ जुड़ रहे हैं वरुण भसीन वरुण राम लला के दर्शन सभी ने किये हैं हाला की जो अभी प्राण प्रतिष्ठा में थोड़ा समय बाकी है और जैसे जैसे समय नजदीक आ रहा है वैसे वैसे लोगों की जो आस्था है वो भी ज़्यादा बढ़ती जा रही है उत्सुकता बढ़ती जा रही है आप से समझना चाहेंगे अब आज शाम से दर्शन बंद हो जाएंगे उसके बाद सुमवार को पुनह दर्शन शुरू हो जाएंगे क्या तैयारी है और क्या आप वहाँ पर दृष्ठ देख पा रहे हैं जी बिल्कुल देखिए मैं अपने दर्शकों को इस वक्त वो तस्वीरों के जरीए वो राम जन भूमी कतीर्ट छेतर के वो प्रांगण की तस्वीरे दिखाना चाहूंगा जिसको इस वक्त पूरी तरह से फूलों से सजा दिया गया है वो पूरी तरह एक फूरों का कॉरिडोर तयार किया गया है वो अलग-अलग जगा से देश के अलग-अलग इस्तों से हजारों टन इस वक्त वो फूल यहां पहुंच रहे हैं आयोध्या इस वक्त पूरी तरहा से सजा दी गई है वो चाहे शाम को होने वाला दीपोटसव हो या फिर इस वक्त सड़कें जो की रंगोली से सजी हुई है एक तरह से जो दीपावली का महौल है उसको क्रियेट कर दिया गया है वो त्रेता यूग की जो एक फीलिंग है गर रामभक्तियां आते हैं तो वो उनको मिले ये कोशिश की जा रही है और उसके साथ साथ इस वक्त जो रामभक्त है आज वो आस्थाई राममंदिर का आखरी दिन है यानि कि जो इतने सालों से आस्थाई राममंदिर चल रहा था वो आज शाम को साथ बज़े के बाद इस व सब्सक्राइब का उसके बाद अब उस मंदर में दर्शन कर पाएंगे अलग लग जगाओं से लोग आए हैं कैसा फील हो रहा है क्या लगा है बहुत अच्छा पील हो रहा है जुद्या हम लोगों का हम लोग यह इतना अच्छा सब कुस देख पा रहे हैं हम लोग 22 जुनरी को अपने घर में सुन्दर कांड करेंगे पूजा पाठ करेंगे दीपुस्सो करेंगे फिर जो है आज हम लोगों के दर्शन का यह लास्ट टे था क्योंकि हम लोगों का अपकल से परसों से बंद हो जाएगा तीन दिन चार दिन बंद रहेगा फिर हम लोग 25 तारीक को आएंगे हम लोग यहीं नजदीक सही है यह अज़ वासी यहां पहुंचे है मैं यहां दिखाऊं सेलफी पॉइंट्स बने हुए है वो जैश्री राम हैश्टेक जैश्री राम यह वो तस्वीरें हैं यह वो प्रांगण हैं यहां से एंट्री होती है उस राम थी थी वो इस वक्त यहां पर 20 तारिक को पहुंचेंगे सुरक्षा के इंतिजाम है वो इन दो दिनों में किये जाएंगे लेकिन इस वक्त जो माहौल आयोध्या का जो तस्वीरें आयोध्या की इस पूरे कॉरिडोर में जितनी दूर तक आप इस वक्त मैं दिखाने की हूं वहां तक आप देखेंगे तो उसको पूरी तरह से फूरों से सजा दिया गया है और जो वो लाइटिंग है उसकी विवस्ता की गई है रात को जगमगाता हुआ इस वक्त वो राम मंदिर भी हमें नजर आएगा आपसे कुछी देर में लेकिन इस वक्त वो फूलों की म पहकता आयोध्या दीपो से चमकता इस वक्त वो आयोध्या की तस्मीर अलगी देखने को मिल रही है जी तस्वीरों में हमने देखा और भक्तों का उत्साह चरम पर है उसको भी हमने यहां पर महसूस किया है वरुन बहुत धन्यवाद करेंगे इस पूरी ग्राउंड रिप का